हे दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो के तरपसान वाले न्यू स्मार्टफोन के बारे में जिसका नाम होगा वीवो आईक्यू डवलो 5 और दोस्तों ये एक 5G स्मार्टफोन होने वाला है जिसमें कि आपको 120 वाट का फास्ट चार्जिंग टेक्नोलोज को लांच कर रहा है और बताया जा रहा है कि 4000 mh के बैटरी को सिफ 15 मिनिट के अंदर चार्ज कर देगा फूल तो दोस्तों आपको वीवो आईक्यू डवलो 5 में भी 4000 mh की बैटरी मिलेगी जिसको बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा मतलब 15 मिनिट के अंदर फूल चार्ज लांच हो जाया है कि यह आईक्यू वाले ना अनाउंस कर दिया और यह स्मार्टफोन दो बच के 30 मिनिट में आपको चैना में देखने को मिल जाएगा चली बात कर लेते हैं कुछ स्पेसिफिगेशन के बारे में तो आपको यहां पास Qualcomm के तरफ से लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 865 का प्लस वाला चिपसेट जो कि 5G नेवल लिवास तो अल्री होने वाला है और यह 1.8 GHz पर क्लॉक्ट रहेगा आत में आपको LPDDR5 प्रायम जो की सपोर्ट करेगा UFS 3.1 के लेटेस्ट फास्ट स्टोरेज पर चली बात कर लेते हैं इसके डिस्प् 4.44 इंचिस की फुल SG प्लस एक सूपर एमुलेट का पैनल देखने को मिलेगा जहां पर आपको दोस्तों 120 Hz का रेफरेट्स रेट देखने को मिलने वाला है जिससे की आपकी डिस्प्ले एक्स्प्रेंस काफी मज़ेदार हो जाएगी और व्यू एक्स्प्रेंस भी बढ़ इसली मिलेगा जैसा कि आभी इस फोटो में देख सकते हो जो 120 वाट का फार्श रेजर का टेस्ट हो रहा था उसी में यह आएक्यू 005 का फोन यहां पास आप लोग को दिख रहा होगा जिससे की पता चलता है कि आपको उसमें एक पंचुल कैमरा मिलेगा सामने और कितने मे दोस्तो इसकी जो प्राइज होने वाली है चायना में आपको 52,000 का देखने को मिलने वाला है काफी हाई प्राइज हो गई बहुत ज़ड़ा प्राइज है और दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको बदा दू इसका लॉंच है तो मैं आपको बता दिया है सतर तारीक को यह ल स्पीड भी बढ़ जाएगी दोस्तों जो इंफॉर्मेशन लिकल के आई थी मैं आपको बता दिया भी वो आईक्यू डवालो फाइब जी स्मार्टफोन से लिकल के जो जो स्पेसिफिकेशन आई थी मैं आपको सब बता दिया आगे कुछ डीटेल लिकल के आता है तो हमारी य चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को दबा लिए और लाइक करना मत बुलिएगा तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं किसी नेक्स वीडियो में तब तक लिए जय हिन और वदे मात्रम और सेफ रहिए